वेल्कम बैक टो मैं चैनल बीटिफुल लाइफ एंड मी रिंखी जैसवाल और मैं रिंखी जानते तो है ना गाइस और आप लोग कैसे हो आई होप आप लोग बढ़िया होंगे मसत होंगे दुरूस्त होंगे तो गाइस मैं भी अच्छी हूं इस समय और आज की मतब अभी ट तारीक है 5 सितंबर और आज का दिन है थर्जडे तो गाइस बस मैंने साम को पांच विजए से ब्लाइब को चालू किया है और गाइस अगर अभी आप नए वीवर हैं और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज मैं चैनल को सब्सक्राइब कर लि देखना शर्डेब करिए तो गाइस बस अभी वह लाइब पीडियम नहीं आ रहा ही है यह एक लाइट जलता है जहाए घ्लाइब को शलता है नवीजिद शलता है मतलब एक ही बलफ या रॉत एक कम्डे जलता है तो यहीं सब है, मैं बस बैठी गई दो गंग में रातों यार है त्यार को जैती तो जिसकी वज़ेसे थुरा सा थकान हो जाती ए ओर और पिर के दुपार सा नीन ले लेती हूँ और कभी कदर ऐसी प्रॉप्लम हो भी जाती है मुझे क्योंकि शुरू से मतलब शादी के पहले से यह यादात है कि कभी कदर रात को नीन नहीं आती है मेरे के समय मेरे हर। मेरे हजबन कैसे सब्सक्राइब श है चाहल out मेरे हां। चाहिए मेरे जाओे पोड़व वरम लेकिन मने मेरे मेरे मुक्सान ही मैं नुक्सान था नुक्ति खेवक्ति के वाजये कि यहादा से तो थोड़ा पत्य नीन कंप्लीट होई जाती हो और मॉर्निंग में थोड़ा सा कबर कर लेती हूं पांच बजी में जनीद आ जाती है तो फिर मैं आराम से जाहना साथ बचाट बज़े सोके उठ जाती हूं जनीद में पत्व फोड़ा साथ जाती है उसकि आने से पहले किस्के शाप जाती है तो बस इसलिए मैं मॉर्निंग में सारा लैंच बना दे हूं । कि मेरे हजबन साथ 10 वजे तक लेकर चले जा आज तो मेरे हजबन नौ बज़े के करीब में शौप चलेगा और नौ बज़े तक मैंने फुटा लैंच कंप्लीट करके इंको दे भी दिया और फिर एक बंड का मुझे इंतिजार करना पड़ा मतलब अपनी मेड का और वो दस सा पर भी तरह तो इस अउनके पास भूस होता है, हम आउस वाइक में फरूप बहुता है पार कहते हैं मेड के पास बिल्कुल टाइम नहीं होता है तो बस उनके टाइम में मैंने तोड़ा से अज़ेस्मेंट करके अपने आपको अरज कर लिया है तो बढ़ी हारता है मेरा हैल्फ भी हो जाता है और मुझे चारा टेंशन लेनी के ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि आजकर मैं बताया रहें कि मेरा लीवर जाता प्रॉब्लम कर रहा था जिसकी वाज़े से मुझे बड़ी थकांची हो जाती थी और इसकी वज़े से मैंने रख भी लिया था मेर को क्योंकि यब हैल्थ में प्रॉब्लम होने लगती है तो घर का काम भी करना जरूरी होता है तो को समय तो सब्सकारक है दो एक चौति यहां बाहर वाच करते हैं और यह तो जाओ कि प आपकेर नहीं कंड़ार को तब हर यह कंड़ी रहें कौघ्चे जए कर्मायसम आशन करिकी तो हमाई ही तो चलते गय गलक ए इसको रख दिया था कि शूख जाए कि अगर गिले में बिंडी काटो तो रेसे छोड़ने लगती है और इस वज़े से तो गाइस मैं बैट पर ही बैट के बिंडी काट रही हूँ क्योंकि पेपर वगेरा बिचा लिया कि कुछ भी मतलब बिट पर ना गिरे और मैं फार्स पर बैट के नहीं काट पाती हूँ क्योंकि इस समय बाइस का टाइम चला है है और वगेरा बहुत ज़्यादा फॉल करते हैं अगर कोई कोई भी एक बाल रह गया और वो जहना इस पर चला गया तो ठीक नहीं रहेगा इसलिए मैं बैट पर ही बैट के बिंडी काट लूँगी अगर यह निम्य कोम आपकोद चला है तब चुचुचुरी चुचुचुरी सूखी सित्ही हो जाते हैं तब तक मेरे हजबन को पसत ही आती है और यही सब चल ला है जारी यह आप सप्किल लगावा है यूकि नेट बहुत बड़ा है तो क्यों क्योंकि कोई चीज से अड़ तो फिर इसका इंसान भूल जाता है कि इसको थोड़ा सा मतब यहां वे यह तो हुक लगा लू यहां कुछ दू लेकिन मुझे बड़ा अगला मतब कि आगे क्या गला जो फूट का होता है यह साड़ी का होता तो मुझे नहीं पसंद आता बलॉच का तो इसलिए मैं जो इना कोई safety pin लगा दीती है और सबसे लगी हुई है काफी टाइम हो गया इसको safety pin लगाए हुए तो गाइस जहीं सब हैं आपस अच्छा घर में अखेले अखेले family होती ना तो time cut जाता वड़े आराम से बात करते हुए time cut जाता हर प्रकार से लेकिन कोई इंसान अखेला होता है न नोग बाते कम करते हैं दूसरे से नूग चुट जादा करते हुए उसी में enjoy करते दूसरे से तो वही है इननने phone किया तक हाथ एक कुछ लाना है तो बता दो वही है मैं इनको बताया है क्योंकि regular रट कोई मिल्क मंग वाती हूँ मिल्क में रात कोई आता है तो फिर वही मिल प्रिव और छक्षे मिलेदा की सब्सक्राइब के साथ चीजे रात कोई सब्सक्राइब करते है अग्यों करते है तो में चेजिए干 보여지를 च़्यायर बतां cricket my और आता की सब्सक्राइब ता माष्य का क rook खाने का मनता में यह निञा बीन की से सब्सक्राइब इतना टेस्टी लग रहा था कि मन करा था एक कटोई ऐसी करें खालू। और मैं डर्र के बनाई था रॉकल थितना जला भी नहीं थी कि कटोई भर खाऊ। तो मैं जबछी सोची थे कि या इस्तफाक से कभी भी चीज़ खाने का महनवता हो और वह एसे ही भन जाताएं। यह चले जाते हैं और शॉप में अगर कोई चटर पटा चीज खा लो तो फिर भूख लग जाती जल्दी टाइम मिलता नहीं हुआ खाने का तो यह तो बस पराठा ही खाते हैं मॉर्निंग यह तो सुमाई बन जाएगी सेमाई जिसे खते हम सुमाई कहते हैं सेमाई जो बनता है वह खालेंगे खीर बन जाएगा तो खीर के साथ भी पूरी अपराठा चाहिए तो यह ही है तो गाइस जहना बस मैं इनका ही वेट कर रही हूं यह आएंगे तो फिर फुरा स पाक जाते हैं तो आज मैं बाहर भी चली रही थी अब बाहर में से पीचे है नब 10-15-20 मिनिट रही हूं आरे इतने मच्छर मैं जल्दी बहा निकलती रही हूं इतने मच्छर मताब 5-6 मच्छर मेरे इस हाथ के साइड में उड़ गा है थे हम बिज़े से लाग रहा था था तो इंजेक्शन या ग्लुकोस चड़ाते चड़ाते ही टाइम पास हो जाएगा मेरा कम से कम 10 दिन का तो मैंने का बहुत भाग लो अंदर अम आएगे जहने क्या होता है सपोर्ट के लिए मतब जाली वाले दरवाजे लगे तो अंदर मच्छर ही नहीं आते हैं तो मैंने का आज मैं बाहर आयों बैटने के लिए और आज मिजे मच्छर बटोल ले जा रहा है तो बहुत मतब कि मोटे मोटे से मच्छर और गिंती के साती मच्छरों में बड़े मोटे से काट ले तो अच्छी आसे नानी आदा जाए तो बस यही था बार इसके मौसब मैं वैसे कारे जा हूँ आस वी से वी 1 पे से मेकम नहीं पसंद घरते में इजाना हो तो मैं अख पछा लगता है ऐसे तो मैं जया जय्यादा नहीं करती हूं और भगवान की जाए से इतना जाता मेकप नहीं करते हैं तो मेरे स्कीन भी आप देख सकते हैं कि भी सॉप्ट और इतनी ग्लोइंग है बस यह है तो सब्सक्राइब काई बाते जाता होगी है और बना लेते हैं दिनर क्योंकि आभी आ जाएंगे तो फिर भूप अगेरा लग प्याज को प्याज को सुने रहा होने तक फ्राइब कर लूंगी तो यहां पर मैंने हरी मिर्च डाली है चार-पांच और दो मैंने लाल मिर्च तो टुकडों में काटके डाला है अब मैं इसमें हल्दी डालगी और इसके बाद मैं बिंडी इसके अंदर डाल दूंगी और यसके बाद नमक और जहेना सबजी मसाला यूस करूंगी बस बिंडी सिंपल तरीके से बनाती हूँ जाँ जादा इस तर डालती हूँ इस टाइप से बिंडी की सबजी बना यह बहुत टेस्टी बनती और आप सबसे हाई वो लेंगे तो गाइस तो गाइस जहेना भिंडी के सब्जी तयार हो गई है और यह देखने में जली जली लग रही पर ऐसा है नहीं है यह यह दीमी करस्व मैंने इसको पकाया है और मेरे हजबन को ऐसी भिंडी पसंद है उन्हें जहेना आज मैं रोटी चाहन के सब्जी के साथ पराथा ही बनाए जाता है और मेरे हजबन को बिंडी और नहीं को यह सब्जी शूख के लिए फटे लराध है फटेहर होगता है अच्छा लगता है उन्हें सब्सक्राटा सा तो गाइस बश्रा है मैं पराठा बना लूँगी उसके बाद ही डिनर निकालूँगी तैयार हो चुका बेंडी के सब्जी है प्याज है पराठा हो चाय है तो गाइस यह मेरा आज का डिनर तो आप लोग भी जल्दी से आजाएए और मेरे हज़बन जो हैने सुखी सब्जी के साथ चाय जरूर ले सब्सक्राइब की जब लोग को लाइक दीजिया और मैं मिलती है अपने नेक्स ब्लॉग पर तब तक के लिए बाइ थांक्यू फर वाचिंग अपना खयाल रखिएगा